अब हम सिखेंगे to define a new bullets तो देखो यहां पे और लड़ी एक bulleted list है अब हमें new bullet कैसे करना है तो हम पहले select कर देंगे list को फिर जाके bullet icon इधर एक टो है bullet icon देखो यहां पे ठीक है तो यह bullet icon में click करेंगे click करने के बाद यहां पे अलग-अलग bullets है तो इन में इसे कोई सा भी चुन सकते हैं तो देखो मैं यह वाला चुन रहा हूं तो click कर दिया देखो इधर बदल गया similarly फिर से बदलना चाहते हैं फिर से bullet icon में click करेंगे arrow बदला चाहते हैं तो arrow में click कर देंगे यह देखो arrow बदल गया ऐसे हम एक नया bullet define कर सकते हैं